Hey guys, welcome back, इस वीडियो में हम बात करने माले हैं दो important update के बारे में पहला update है दोस्तों Binance Exchange से related तो Binance Exchange लगवक 5 coin को जो है D-List कर रहा है अपने exchange से क्योंकि Binance Exchange की जो terms and condition है उसकी according ये coin जो है सही नहीं है तो इस वज़े से वो D-List कर रहा है और इन coins में से अगर आपने कोई सा buy क करके रखा है या फिर Binance Exchange पर hold करके रखा है तो आप उसको remove कर सकते हैं आला कि जो withdrawals की date है वो काफी लंबी चोड़िये तो आप easily वहां से remove कर सकते हैं अपने coins को अगर आपने buy करके रखा है इन coins में से कोई सा तो ये जो 5 coin है दोस्तों उनमें है clock coin, modem, salt, substratum and binks तो ये ज अब एक दो दिन पहले ही coinbase wallet वालोंने एक feature add किया है कि आप अपनी private की house का backup गूगल ड्राइब पर या फिर iCloud पर डाल सकते हैं गूगल ड्राइब बिसिकली Android users के लिए है और यह Google का product and iCloud iOS users के लिए है जो की Apple का phone use करते हैं तो basically news क्या है और आपके काम कैसे आ सकती है देखो थोड़ा सा यह risky वी चीज़ है दोस्तों क्योंकि आप अपना जो 12 word का recovery phrase होता है या फिर जो आपका private की होता है उसको cloud पे डालते हो तो यह बहुत ज़दा risky हो जाता है हाला कि यह encrypted form में होता है तो उसके लिए password required होता है और जब आप password डालते हो तभी वो जो है decrypt होता है और आपका account login होता है बट कई वार ऐसा होता है कि लोगों का जो gmail है वो compromise हो जाए तो बहाँ पर problem हा सकती है तो अगर आप coinbase wallet यूज करते हैं और इस feature का यूज करना चाहते है अपने cloud पे अगर रखना चाहते है अपनी private की को तो make sure कि आपका जो gmail है उस पर two app security लगा ही र लेना है अपने cloud पे आप चाहें तो इस feature को जो skip कर सकते हैं तो ये कुछ लोगों के लिए सही है जिनका gmail account secure है विकोछ कई वार होता है कि हम लोग अपने जो private की है वो by mistakenly भूल जाते हैं या फिर कुछ ऐसी जगह पे रख देते हैं तो उसको वहां से recover कर पाना मुस्किल ह होता है तो ऐसे में जो backup है cloud storage का वही कामाता है गूगल drive पे अगर आपका पड़ा हुआ है private की तो easily आप वहां से login कर सकते हैं अपने account को अगर आपने phone चेंज किया है या फिर आपका phone भी गुम गया है या फिर जो आप अपना recovery sheet है उसको भूल गये हैं तो क्योंकि आपके fund के लिए सबसे main important चीज private keys ही होती है दोस्तों आप इस feature का यूज कर सकते हैं यूज करने लिए आप अपना जो coinbase का app है play store से उसको latest version में जो update कर लीजिए जिसमें आप easily अपना जो private key है उसको google drive या पिर i cloud पे डाल पाएंगे लेकिन यह जो feature है उस case में useless हो जाता है जब encrypted form में cloud पे जो है backup लगाओगे तो password आपको डालना होता है और अगर आप उसी password को फूल जाते हो तो फिर उसके backup लेने का कोई sense नहीं बनता तो password तो कभी नहीं बोलना है आपको इस चीज को में सा याद रखे अभी कुछ किसमें यह होता है कि बहुत सारे users होते हैं जो कि बह यूज करे तो better रहेगा तो यह दोनों important update थी दोस्तों जो कि मुझे आप लोग को बतानी थी इस वीडियो में thank you so much झाल